Welcome to medical tuber. तो फ्रेंड्स, आज जो हम वीडियो लेके आए हैं वो है ह्यूमन रिप्रोडक्टिव एमसीक्यूज। जी हाँ दोस्तों, मानव प्रजनन तंत्र से रिलेटेड एमसीक्यूज है जो हिंदी और इंग्लिश सभी में आपके सामने यहाँ शो किया गया है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो के अंत तक आप बने रहिए, आपको आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जानकारी आपको मिलने वाली दोस्तों, जो आपके सभी एग्जाम्स में लगभग आपका प्री जो मेडिकल एग्जाम्स है उसमें बहुत ही यूजफुल होने वाली है। इसके साथ साथ आप जो पोस्ट मेडिकल एग्जाम्स या जॉब्स के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का हमारा क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गैर स्टेरॉइडली गोली है, अर्थात यह स्टेरॉइड नहीं होती है। ऑप्शन है माला डी, माला एन, सहेली एंड क्विन स्ट्रॉल। तो फ्रेंड्स ये चार गोली का नाम दिया हुआ है जो कॉन्ट्रासेप्टिव ओरल पिल्स होते हैं, अर्थात गर्भ निरोधक गोली होती हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर होता है वह है सहेली। जी हाँ दोस्तों, सहेली, माला डी, माला एन और क्विन स्ट्रोल, ये तीनों स्टेरॉइड है सिवाय सहेली के। जी हाँ दोस्तों, तो जो क्विनस्ट्रॉल होते हैं इसका उपयोग जो होता है वह मिनी पोस्ट जो मोनोपोज हो जाते हैं, मिनीपोज हार्मोनल थेरेपी के लिए किया जाता है। साथ में हार्मोनल बर्थ कंट्रोल के साथ साथ इसका ब्रेस्ट कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर के लिए भी यूज़ किया जाता है कोलेस्ट्रॉल का। तो फ्रेंड्स चलिए अब जानते हैं सहेली। तो सहेली क्या है? तो सहेली एक गर्भ निरोधक गोली है फ्रेंड्स, जिसको जो इस गोली को कंप्रोमाइज्ड किया गया है, ये होता है ए नोवल नॉन स्टेरॉइडल, अर्थात बायोकेमिकल नेमनी जो होता है वो उसको सेंटोक्रोम मैन दिया गया है ना। और इस ड्रग में ओनली यूनिक कंपोजिशन होता है, नॉट स्टेरॉइड. जी हाँ दोस्तों, और इसको जो विकसित किया गया है तो ये सी एस आई आर अर्थात central drug research institute Lucknow के द्वारा इसको कंपोजिशंस तैयार किए गए हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, निम्नलिखित में से कौन सा गर्भ निरोधक का उपाय गर्भाशय को भ्रूण के रोपण के अनुपयुक्त बनाते हैं? तो इसके ऑप्शन इस प्रकार हैं। पहला है डायाफ्राम, सेकंड है कंडोम, थर्ड है आईयूडी एंड फोर्थ है प्राकृतिक उपाय। तो फ्रेंड्स इसमें दिया गया है कौन सा गर्भ निरोध का उपाय गर्भाशय को भ्रूण के रोपण के लिए अनुपयुक्त बनाते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होता है वह करेक्ट आंसर है आंसर नंबर डी। फ्रेंड्स जो थर्ड नंबर पे दिया है आईयूडी, इंट्रायूट्रेन डिवाइस।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number four, sorry third, निम्नलिखित में से कौन सा गर्भ निरोधक का प्राकृतिक उपाय है? पहला स्टेरिलाइजेशन, आईयूडी, डायाफ्राम एंड आवधिक संयम। तो फ्रेंड्स इसमें आप सभी को पता है कि प्राकृतिक उपाय कौन सा है, तो स्टेरिलाइजेशन अर्थात नसबंदीकरण करना, IUD, intrauterine device and diaphragm, ये तीनों होते हैं। ये प्राकृतिक उपाय नहीं होते हैं, ये मेड होते हैं, ह्यूमन मेड होते हैं। एंड जो आवधिक संयम होता है फ्रेंड्स, यह एक प्राकृतिक उपाय होता है। तो फ्रेंड्स आपको बता दूं आवधिक संयम का मतलब क्या होगा। आवधिक संयम आप सभी को पता है फ्रेंड्स, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, एमसी जो होता है वह कितने दिनों का होता है, 28 दिनों का एक चक्र होता है। तो 28 दिनों के चक्र में फ्रेंड्स इसमें तीन अवस्था, तीन कैटेगरीज में बांटा गया है। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आपको बता देता हूँ वो तीन सौ कैटेगरी। पहला कैटेगरी को 1 से 14 डेज को माना गया है। सेकेंड कैटेगरीज को अगर हम यहाँ से माना जाए तो 10 से 18 दिन को मान सकते हैं, और थर्ड कैटेगरी में माने तो अब इसको 19 से लेके पूरा 28 तक माना जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ 1 से 14, 10 से 18 इसलिए गया है, 15 से इसलिए नहीं लिया गया है क्योंकि जब मेंस्ट्रुअल पीरियड स्टार्ट होता है तो उसके पहले दिन से लेके 14 दिन तक ये जो ओव्यूलेशन होता है उसकी प्रक्रिया नहीं होती है। ओव्यूलेशन की प्रक्रिया 14 दिन के बाद या 14वें दिन से होता है, किंतु इस फर्स्ट जो पीरियड होता है इस टाइम फर्स्ट 14 डेज में मतलब ओव्यूलेशन नहीं होने के कारण निषेचन की प्रक्रिया नहीं हो सकती है। इसकी वजह से इसको आवधिक संयम करके मतलब इस पीरियड के समय में अगर किया जाता है निषेचन प्रक्रिया नहीं होगी। और जो सेकेंड टाइम होता है friends days ten to eighteen days, इस डेज में ओव्यूलेशन स्टार्ट होता है। इसी ओव्यूलेशन के कारण यह हाई रिस्क एरिया होता है। अगर इस दिन संयम रखा जाता है, इस समय में संयम रखा जाता है जो हमारा बीच का समय है, तो गर्भधारण को रोका जा सकता है। ये एक प्राकृतिक उपाय है। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप 1 से 14 और 19 से 28 के बीच में अगर बिना आप सुरक्षा के संभोग करते हैं तो भी गर्भधारण होने की संभावनाएं बहुत ही कम होती है। तो इसे कहते हैं आवधिक संयम। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा आवधिक संयम, आंसर नंबर फोर्थ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में से किस गर्भ निरोध उपाय के असफल रहने की दर काफ़ी अधिक है? तो ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है रोध, तो फ्रेंड्स यह होता है निरोध है। इसके बाद सेकेंड है I U D intrauterine device and option number third है बंध्यकरण। तो फ्रेंड्स और ऑप्शन नंबर फोर्थ है प्राकृतिक विधियां। तो फ्रेंड्स इसमें से जो फेल होने का, जो असफल होने का दर होता है वो सबसे अधिक प्राकृतिक विधियां में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव।
निम्न में से किसके आपातकालीन गर्भ निरोध के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स माला डी, सहेली, कंडोम, ये तीनों जो होते हैं, ये जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है माला डी, सहेली, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होते हैं और ये कंडोम्स, तो इसको आपातकालीन रूप में नहीं किया जाता है, किंतु जो इमरजेंसी पिल्स होते हैं इसको 72 आवर्स के अंदर अगर ले लिया जाता है तो गर्भ ठहरने का या गर्भधारण होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। तो फ्रेंड्स चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कितने समय तक के लिए चिकित्सीय सगर्भता समापन अपेक्षाकृत सुरक्षित माना जाता है? तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि गर्भ समाप्ति के लिए एक एक्ट बना है जो एक्ट उन्नीस सौ इकहत्तर में बना है, एमटीपी, जिसको medical termination of pregnancy M T P कहा जाता है। तो ये इसको कब तक वैध माना जाता है डॉक्टर के द्वारा? पहला ऑप्शन है twelve weeks, eighteen weeks, first trimester, अर्थात फर्स्ट ट्राइमेस्टर हो जाएगा फ्रेंड्स, पहला तिमाहिक, और फोर्थ है वन एंड थर्ड। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह आंसर नंबर डी हो जाएगा, वन एंड थर्ड, अर्थात बारह सप्ताह या फिर फर्स्ट ट्राइमेस्टर। जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर माना जाता है उसको ट्वेल्व वीक्स तक को माना जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से किस गर्भ निरोध के उपाय के दुष्प्रभाव लगभग शून्य के बराबर हैं? तो ऑप्शन ऑप्शन है आईयूडी, पिल्स, आंतरिक मैथुन एंड सर्वाइकल कैप। तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि किसका दुष्प्रभाव लगभग शून्य के बराबर है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है आंसर नंबर थर्ड, आंतरिक मैथुन। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आईयूडी, पिल्स और सर्वाइकल कैप इन सभी का कुछ ना कुछ दुष्प्रभाव होता है, किंतु जो आंतरिक मैथुन होता है इसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता है। Next question, question number eight, निम्न में से गर्भ निरोध का कौन सा उपाय अंडोत्सर्ग को रोकता है? Pills, Depo Provera, Norplant and all of the above. तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है तो all of the above, option number four right है। ये सभी अंडोत्सर्ग को रोकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट का option number D, all of the above. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी विधि इन वीवो है? तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट है G I F T GIFT and G I F T GIFT and I C S I and I U T. जी हाँ दोस्तों, तो चलिए अब एक एक के बाद जान लेते हैं। जी I F T, G I F T का फुल फॉर्म होता है फ्रेंड्स जाइगोट इंट्राफिलोपियन ट्रांसफर। तो फ्रेंड्स इसके अंतर्गत जो इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है, जब ब्लॉकेज हो जाता है फिलोपियन ट्यूब में तब उसको आ, समाप्त करने के लिए या नॉर्मल बाइंडिंग करने के लिए एग स्पर्म और एग को कराने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, तो इसे जिप्ट कहते हैं। और जो गिफ्ट है जी I F T gift, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है गैमेट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर। जी हाँ दोस्तों, गैमेट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर, इसका जो यूज़ किया जाता है वह multiple eggs collect from the ovaries and इसके बाद जो एग्स होते हैं उसको placed into thin flexible tube जिसको कैथेटर कहते हैं, along with the sperm to be use and the gametes both egg and sperms are then injected into fallopian tubes. तो इसको फैलोपियन ट्यूब में इंजेक्ट कर दिया जाता है सर्जिकल प्रोसीजर के द्वारा, जिसको हम लेप्रोस्कोपी कहते हैं। और थर्ड ऑप्शन जो है आई सी एस आई, तो आई सी एस आई का फुल फॉर्म जो होता है इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। तो ये स्पेशली जो किया जाता है वह मेल फैक्टर इनफर्टिलिटी में किया जाता है और इसका ट्रीटमेंट की यूज़ किया जाता है। इसको इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या आई वी एफ के अंतर्गत आता है या वीवो में नहीं आता है। और आई यू टी, आई यू टी का जो फुल फॉर्म होता है फ्रेंड्स वो होता है इंट्रायूट्रिन ट्रांसफ़र। तो इस टेक्निक के मदद से जो एम्ब्रियो होता है जो एट ब्लास्टोमियर स्टेज हो जाता है या इससे अधिक हो जाता है तब इसको ट्रांसफ़र किया जाता है uterine wall for gaining nutrition and further developments के लिए उसको इंट्रायूट्रिन वॉल पे मतलब ट्रांसफ़र किया जाता है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हमारा आंसर नंबर हो जाएगा answer number second G I F T इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो एक बार और बता देता हूँ फ्रेंड्स, इन वीवो का मतलब क्या होता है। इन वीवो का मतलब होता है फ्रेंड्स जो in vivo internal fertilization in vivo में होता है, और जो आई वी एफ होता है उसको जो fertilize by sperm in a lab, lab में जो होता है जिसको इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है, और इन वीवो में जो फर्टिलाइजेशन अंदर होता है अर्थात आंतरिक इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है उसको वीवो कहते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया होगा वीवो का मतलब क्या है। इन वीवो का मतलब आंतरिक फर्टिलाइजेशन एंड आई वी एफ का होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, अर्थात फर्टिलाइजेशन की जो प्रक्रिया होती है वह किसी लैब में होती है तो उसको हम आई वी एफ या आई वी एफ कहते हैं। एंड जो इंटरनल होता है उसको इन वीवो, इन वीवो कहा जाता है। तो फ्रेंड्स इसमें से तो आप समझ में गए होंगे। अब चलिए ऑप्शन को भी एक बार और समझा देता हूँ। जो जिप्ट होता है तो जिप्ट में जो होता है फ्रेंड्स उसमें आपको ये होता है कि ये इनफर्टिलिटी का ट्रीटमेंट करने के लिए जो ब्लॉकेज होता है फेलोपियन ट्यूब्स में उसको हटा के जो नॉर्मल बाइंडिंग होता है स्पर्म और एग का उसको कराया जाता है, जिसको जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर कहा जाता है। वो होता है जी I F T का फुल फॉर्म, वहीं होता सॉरी जेड I F T का फुल फॉर्म। इसके बाद जो जी I F T का फुल फॉर्म होता है वह होता है गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, जो मल्टीपल एग्स को कलेक्ट कर लिया जाता है ओवरी से। इसके बाद फ्रेंड्स उसको एक थिन फ्लेक्सिबल ट्यूब जिसको कैथेटर की मदद से उसको स्पर्म के साथ मैच किया जाता है। इसके बाद जो गैमेट्स बनता है उस गैमेट्स को जिसमें एग्स एंड स्पर्म दोनों होते हैं उसको इंजेक्ट कर दिया जाता है फेलोपियन ट्यूब्स में, जो सर्जिकल प्रोसीजर कहलाता है लेप्रोस्कोपी। तो इसकी मदद से किया जाता है इंट्रायूटेराइन में, तो ये हो जाता है जिप्ट कहलाता है। और नेक्स्ट है आई सी एस आई। तो आई सी एस आई का जो फुल फॉर्म होता है फ्रेंड्स वो आपको तो अभी मैंने बताया, इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, जो आई वी एफ अर्थात इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के प्रकार का है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होता है फ्रेंड्स वह आंसर है कि इसमें जो ट्रीटमेंट किया जाता है वह मेल फैक्टर इनफर्टिलिटी के लिए किया जाता है। और आई यू टी का फुल फॉर्म तो अभी इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर, इस टेक्निक में जो एम्ब्रियो को आठ ब्लास्टोमियर स्टेज तक या फिर उसके अधिक होने के बाद यूट्रा यूट्राइन में इंजेक्ट किया जाता है, फर्दर उसके डेवलपमेंट और जाइगोट एंड एम्ब्रियो के न्यूट्रिशन और उसके विकास के लिए इसमें किया जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है आ जाता है हमारा answer number second G I F T. तो फ्रेंड्स चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस विधि में भ्रूण को ब्लास्टो 32 ब्लास्टोमियर अवस्था में स्थानांतरित कर दिया जाता है? I U T, G I F T, Z sorry Z I F T, G I F T and I C S I. तो फ्रेंड्स जो क्वेश्चन नंबर टेन है इसके करेक्ट आंसर, तो फ्रेंड्स इसका आंसर अभी जस्ट हम लोग आपको बताया था, तो इसका करेक्ट आंसर है आई यू टी अर्थात इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर में कर दिया जाता है। थर्टी टू ब्लास्टोमियर्स की अवस्था में भ्रूण को जो थर्टी टू ब्लास्टोमियर अवस्था होती है उसमें स्थानांतरित कर दिया जाता है। इसमें मैंने जबकि आपको बताया आठ से आठ या फिर उससे अधिक जो ब्लास्टोमियर की अवस्था होती है उस स्थिति में कर दिया जाता है उसकी वृद्धि और विकास करने के लिए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन है, किस गर्भ निरोधक गोली को भारत में लखनऊ की केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान ने की है? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है Mala D, Mala N, Saheli and quinine stroll. तो क्वीन स्ट्रॉल और माला एन, माला डी, ये सभी तीनों जो है फ्रेंड्स अभी आपको मैंने बताया था option number first, second and fourth, ये तीनों स्टेरॉइड प्रकार की होती हैं, किंतु जो सहेली है, जो सहेली होती है वह आपका जो बनाया गया है लखनऊ के द्वारा, तो वह जो सहेली है फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं, तो इसको लखनऊ में बनाया गया है अनुसंधान संस्थान के द्वारा गर्भ निरोधक गोली को। तो इसका जो करेक्ट आंसर होता है वह है सहेली। इसे सेंटोक्रोमेन के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यह स्टेरॉइड टेबलेट्स के अंतर्गत नहीं आती है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से कौन सी विधि भारत में प्रतिबंधित है? यूएसजी, स्टेरिलाइजेशन, उत्वेधन या आईवीएफ। तो इसका जो करेक्ट आंसर फ्रेंड्स वह है उत्वेधन को यहाँ पर जो भारत में प्रतिबंधित किया गया है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यदि नर इम्पोटेंट हो और मादा सामान्य हो तो निम्न में से कौन सी विधि का उपयोग किया जाए? I C S I, Z I F T, G I F T and A I. तो फ्रेंड्स इसके option I C S I, Z I F T and G I F T and A I. तो फ्रेंड्स इन सभी का ऑप्शन मैंने तो आपको बता दिया है, किंतु इस ऑप्शन नंबर जो फोर्थ में अभी आपको यहाँ शो हो रहे हैं ऑप्शन नंबर फोर्थ ए आई। तो जी हाँ दोस्तों, जो ए आई क्या होता है, तो ए आई होता है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। जी हाँ दोस्तों, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन किया जाता है, अर्थात जो आर्टिफिशियल तरीके से जो सीमेन होते हैं उसको जो यूट्रस तक पहुंचाया जाता है वुमेन्स के सर्विक्स के माध्यम से ड्यूरिंग टाइम ऑफ ओव्यूलेशन। तो इसमें क्या किया जाता है, involve the insertion of sperm into women cervix during time of ovulation. Ovulation जब उसका समय आता है उस समय सर्विक्स के माध्यम से जो स्पर्म होता है उसको इंसर्ट कर दिया जाता है, जिसको आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कहा जाता है, जो इंट्रायूट्राइन इंसेमिनेशन आई यू आई के नाम से भी जाना जाता है। जो डोनर होते हैं इंसेमिनेशन आर अल्टरनेटिव इंसेमिनेशन. तो the procedure use to help women unable to get pregnant after a year of trying. तो इस स्थिति में जब वह मेल नपुंसक होता है उस स्थिति में जो सीमेन होता है उसको उसके ओव्यूलेशन के टाइम में इंसर्टेशन किया जाता है सर्विक्स के माध्यम से, तो इस माध्यम से भी वह प्रेग्नेंट होने की चांसेस होती हैं। तो यह माध्यम का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, आई वी एफ टेक्निक के अंतर्गत निम्न में से कौन सी आती है? तो फ्रेंड्स अभी आपको मैंने बताया आई वी एफ टेक्निक के अंतर्गत तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है जी I F T, second है ए आई, थर्ड है आई यू टी एंड फोर्थ है ऑल ऑफ द एबव। तो friends I V F, I V F का फुल फॉर्म होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। तो फ्रेंड्स अभी मैंने आई वी एफ आपको बताया था, आई वी एफ का फुल फॉर्म क्या होता है। तो आई वी एफ में जो होता है एक लैब में आर्टिफिशियल तरीके से उन फर्टिलिटी के लिए तैयार किया जाता है, फर्टिलिटी कराया जाता है, उसे आई वी एफ टेक्निक कहते हैं। तो आई वी एफ टेक्निक के अंतर्गत जो आते हैं इसका करेक्ट आंसर है आई यू टी, अर्थात जो इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफ़र होता है वह आई यू टी होता है, क्योंकि इसको पहले लैब में इस, मतलब इसको लैब के द्वारा पहले इसको फर्टिलाइजेशन किया जाता है। जब एट से अधिक या एट ब्लास्टोमियर्स हो जाते हैं उस स्थिति में इसको प्रत्यारोपित किया जाता है। प्रत्यारोपित करने के बाद वहाँ उसका विकास होता है। तो इसको आई वी एफ टेक्निक के अंतर्गत आ जाएगा। और जो वीवो होता है फ्रेंड्स, अभी वीवो के बारे में बताया, जिसको इंट्रायूट्राइन फर्टिलाइजेशन होता है, यूट्राइन के अंतर्गत होता है, अंदर में होता है, उसे कहते हैं। और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन अर्थात जो यूट्रिन या गर्भाशय से बाहर जो फर्टिलाइजेशन होता है उसको आई वी एफ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा गर्भ निरोधक उपाय एच आई वी से सुरक्षा प्रदान करता है? तो एच आई वी से जो सुरक्षा प्रदान करता है वह आपको I U D, pills, condom and periodic abstinence. तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है आप सभी को पता ही होना चाहिए, काफ़ी सरल सवाल है। तो कंडोम कंडोम होता है जो एच आई वी से सुरक्षा प्रदान करता है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इसका सभी का आंसर भी मैं नीचे दिया हूँ। अगर आपको इसका pdf चाहिए तो आप मेरे जो साइट है उसमें सरकारी रिजल्ट फास्ट डॉट कॉम वहाँ जाएंगे फ्रेंड्स, वहाँ आपको मिल जाएगी। और मेडि-, MEDICAL TUBER मेरा चैनल है, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, have good day. जय हिंद, जय भारत।